नविश्पर मैं मंजूरूद्याल और आप सभी का स्वागत है लाइव टीवी समाचार में बढ़ते हैं आज की खास ख़बरों की तरब आयोध्या पुलिस ने किया 31 लाग की डकैती का खुलासा साडू ने बनाई थी डकैती की योजना नौ डकैत गिरफ तारीक फरार लूटी गई रकम में से 360 जार रुपे हुए वरामत 18 दिसंबर को कोतवाली अयोध्या के तकुरा में हुई थी डकैती पेडित ने अपनी बेटी की शादी के लिए भेजी थी जमीन आठ दकैत मुरादाबाद के और साडू वस्ती का रहने वाला साडू शाली ग्राम वर्मा ने रची थी डकैती की घटना साडू की पेडित की लड़की की तैक करवाया था शादी मुरादाबाद में रची गई थी डकैती की शाजेस सौधी अरब में नौकरी करता था पिडित का साडू, शालिक राम, वर्मा, पांच देशी दमन्चा, दस कार्तूस, छे मबाइल और दकैती में प्रयोग किये गए स्कॉर्पियो गाडी भी परामत पत्रकारों को जानकारी देते हुए वरिस्ट पुलिस अदिक्षक शलेश पांडे ने मामने की पुष्टी की लाइफ टीवी समचार के लिए आयोध्या से विके आदाव के रिपोर्ट कि अधार दिसंबर की रात में थाना दर्जन नगत शित्र में एक जख्ती के अहां अपदादी भुष्टे हैं और इसके अहां जकैती की घटना कारिक करते हैं वारी द्वारा जो पहली दिलिए इसमें थान से 6 लाख रुपे नगत और आभूशन प्रूटे जैने की बात बताई गी इस पुलिस ने अध्यात में पंजिकृत घटना का सफल अनावरन किया और इसमें पूरा का पूरा गैंग वरकाउट करते वे उसमें फुल नौ लोगों की गिरफ्तारी सनिशित की है जिसमें जो मेन प्लानर है सालिक राम वो जल्पन बस्ती का रने वाला है और मुरादाबाद से छेश लोगों को टीम को बुलाकर उसने इस घटना को इकादित कराया था बैग्राउंड में ये रही इसकी बात कि वादी ने अपनी जमीन बेची थी और जमीन को बेचने के बाद जो क्या है था वो घर में था इसकी जानकारी सालिक के पास थी उसने पूर में संपर्क में था उसके कई मित्र थे जिनका अपराधी के तियास था जिनसे वो संपर्क में था जब इस चीज की चर्चा इन दोनों ने आपस में की और पकालिक करने की पूरी यूजना बनाई पूलिस टीम ने जैसा मैंने बताया इसमें से 3,60,000 नगत घटना में परियुक गाड़ी हमाइल फॉन और कुल नौ लोगों को गिरफ्तार किया गया है अपराधियों से पूछताच में ये बात प्रकाश में आई कि इसमें पॉंस से छे लाक नहीं जबकि 31,30,000 रुपे लूटे गए थे शेष रकम की बरामती के लिए हमारी टीम प्रयास कर र है उसकी किरफ्तारी का नियास किया गारा है किरफ्तारी का हसुए थे हैं किरफ्तारी अपने हसुए